हेलो सब्सक्राइब दूसमें आप लोग का स्वागत है और आज दोस्तों में आप लोगों को ColorOS 6.7 बेस्ट ऑन Android 10 जी हाँ फाइनली Android 10 यहाँ पर ColorOS 6.7 में आ चुका है और उसकी सारी जानकरी में आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूँ बहुत सारे नए features आये हैं जैसे कि जो visual है उसको उन्हेंने improved किया है speed को काफी fast कर दिया है साथ में security, privacy को भी उन्हेंने improved किया है famous dark mode और full skin navigation बहुत सारी चीज़े उन्हें add करिये उस सारी चीज़ों की बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा और वैसे दोस्तों अभी फिलाल के लिए Oppo Reno जो मेरे पास है इसका trial version रहे तुम आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ और इस साल के end तक आपको Oppo Reno 10X Zoom, Oppo Reno 2 बगरे के devices में जो वो देखने को मिलेगा तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों यह है color OS 6.7 Android 10 पर बेश्टे और यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे हम settings में जाते और यहाँ पर नीचे about में जाते आप देखेंगे यहाँ पर यह देखेंगे about section पे पूरा change हो गया है और यह देखेंगे हम tap करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे end.10 जो लिखा है तो कुछ इस तरह की आपको मिलता है काफी simple लग रहा है इस बर देखने के लिए काफी अच्छा लग रहा है साथ में आप देख सकते हैं जो speed है वो भी उन्होंने काफी improved कर दिया तो वो मुझे हाँ पर काफी बढ़िया लगा है इसमें अगर आप उपर की तरफ swipe करेंगे तो आप लिखेंगे green animation आता है और नीची की तरफ करेंगे तो power off और red animation आता है तो आपको कुछ इस तरगे का मिलता है वैसे यहाँ आप देखेंगे उपर से नीची की तरफ notification जो panel है यहाँ पर भी आप देखेंगे उन्होंने जो changes करके दे दिया है जो कुछ इस तरगे का लग रहा है जो अच्छा है दोस्तों जो UI है उसमें थोड़ी बत उन्होंने improvements करें जो अच्छा लग रहा है देखिए और यहाँ से यह आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो यह भी बहुत अच्छी चीज़े जो उन्होंने चेंज करें वैसे इसके अलावा भी बहुत सारे apps के अंदर जो animations होते हैं उन्होंने उसको change करें और बहुत सारे और भी ऐसे चीज़े हैं जो आपको change मिलेगी आगर और उसके आप देखेंगे यह dark mode में तो चलाई गया है लेकिन अच्छी बात यह दोस्तों कि आपको बहुत सारे apps इसमें मिलते जो dark mode में हैं और third party apps भी अब यह support करेगा जो भी आपको dark mode में मिलेगा तो काफी बढ़िया है और एक और चीज़े दोस्तों कि जब भी आपको आप करेंगे तो वह सिधा normal mode में चला जाएगा उसके बाद वापस में इसको टैप करता हो तो यह देखेंगे यह dark mode में चला जाएगा तो यह अची चीज़ आपको मिलती है और साथ में दोस्तों dark mode में एक और cool feature आपको मिलता है कि आप अपनी मर्जी से जो schedule कर सकते है कि आ आपको dark mode कभी चाहिए मतलब अगर आप चाहते हैं कि आप office में काम कर रहे है रात के 10 बज़ आप घर पे आ रहे हो फिर आपको phone यूज़ करना है तो यह automatically 10 बज़े के बाद उसको dark mode में डाल देगा आप देख सकते हैं और किस-किस app में dark mode चाहिए वो भी आप यहाँ पर आ और parental controls तो parents के लिए थोड़ा सा और उन्होंने चीज़े add कर दी जिससे आप और ज्यादा control पा सकते हैं तो यह सारी चीज़े भी additionally उन्होंने आपको provide करिए वैसे दोस्तों आपको इसमें full screen navigation gestures का भी support मिलता है तो अच्छी बात है और आप देखेंगे यहाँ पर आपको ती किया है कि आप कैसे करेंगे यहां से स्वाइब करेंगे तो बैक होगा बीच से करेंगे तो home आएगा और वगएरा वगएरा और जो पहला वाला option is swipe gesture from both side तो आप देखेंगे कुछ इस तरही से करते तो back जाता है ऐसे करेंगे तो home पे चला जाएगा और ऐसे करेंगे तो य हो जाएगा multitasking खुल जाएगा तो हाँ आपको अलग लगतर ही कि यहां पर navigation full screen gestures मिलते हैं जिसका भी आप अच्छे से फाइदा उठा सकते हैं वैसे दोस्तों color of 6.7 में आप आपको जो privacy मिलती है वह बहुत अच्छी मिलेगी और obviously यह Android 10 का भी feature है तो कैसा है दोस्तों कि app की जो permissions होती है आप अपने हिसाब से बहुत ही deeply जो maintain कर सकते हैं तो पहले यहाँ पर Android Pie में ऐसा ज्यादा permissions maintain करने का मौका नहीं मिलता था लेकिन इस बार उन्होंने यहाँ पर आपको जो वह दिया है कि आप जाके अपने हिसाब से कौन सा app किस तरुकी की permissions आपसे मांगता है वह आप यहाँ पर आके जो डिसाइड कर सकते हैं तो पूरा यह पूरा transparent और पूरा आपको हाथ में वह पावर दे दिया है जिससे आप उस चीज को maintain कर सकते हैं एक और चीज है दोस्तों कि आपका जो Mac है जब आप अपने Wi-Fi को connect करते हैं कहीं पर भी तो आपका जो Mac address हो ब अगर आप रेंडम ली किसी Wi-Fi पर connect करते तो उसमें आपको यहाँ पर कोई issue नहीं होगा तो यह भी बहुत ही कूल चीज है जो उन्हें प्राइवेसी की मामल में add किया है तो यहां पर दोस्तों यह है Color OS 6.7 बेस्ट अंड्रोइट 10 जहां पर आपको बहुत सारे नए features मिलत जो आप देख सकते जिसके बारे में आपको बता दिया और फ्यूचर में अविसली Color OS जो है वह बहुत इंप्रूफ करेगा आपको बहुत सारे updates प्रवाइट करेगा तो आप उसके लिए जरू से stay tune करना क्या कुछ होता है दोस्तों मैं आपको उसके लिए अपडेट करता विडियो पसंद आएगी तो लाइक करना मिलते हैं आप से अगली वीडियो में एक ने विडियो के साथ तिल देने वे ग्रेट डे एंड ऑल्वेस कीप स्माइलिंग